इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं बताने वाला हूं कि हमारा एप्लीकेशन FUTURE ROJGAR पे जो है आज दिनांक 25 तारीख को पाँच टेस्ट ऐड किए गए हैं और ये पांच टेस्ट जो है आपके सिंप्लीफिकेशन यानी कि सरलीकरण चैप्टर से हैं। एक टेस्ट जो है सभी के लिए फ्री है, मतलब कोई भी ऐप इंस्टॉल करके फर्स्ट टेस्ट को दे सकता है। अगर आप सभी पांच टेस्ट को अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो आपको हमारा जो FUTURE ROJGAR पे कोर्स है 2021 का, 22-23 का और एक कोर्स और है, तो उन तीनों में से किसी एक कोर्स से जुड़ना होगा और उन तीनों का एग्जाम तक जो है वैलिडिटी होगा, यानी जितना जो ईयर मेंशन किया गया है। अब फ्रेंड्स मैं बता दूं कि इस पीडीएफ को क्यों डाला गया है। देखिए, जब आप मैथ सॉल्व करते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंट रोल जो होता है आपका सिंप्लीफिकेशन चैप्टर का होता है, ठीक है। अगर आपका जोड़ घटाना गुणा भाग ये सब सही नहीं है तो आप मैथ में हमेशा वीक रहने वाले हैं। क्या अगर आपका ये चैप्टर वीक है तो आपका मैथ का बाकी चैप्टर भी वीक रहेगा। क्वेश्चन हर कोई कर लेता है। क्वेश्चन जो है एग्जाम का, जैसे मान लो आप एग्जाम दे के आए, फिर पेपर देखोगे तो लगेगा ए वाला भी मेरे से हो जाता, ए भी हो जाता, मतलब आपको लगेगा आठ दस मेरे से, आठ दस क्वेश्चन और मेरे से हो जाते। लेकिन एक दो वर्ड है आपका एग्जाम प्रेशर। जब आप एग्जाम में बैठे होते हैं तो क्या होता है, प्रेशर होता है। क्या होता है, एग्जाम का प्रेशर होता है। तो इन टेस्ट को कैसे आप कर सकते हैं, आप जहाँ पे भी रहते होंगे अधिकतर जो है ज़रूर मतलब कोई ना कोई कोर्स से जुड़ा रहता होगा। तो आप क्या कर सकते हैं, मैं जो तरीका बताऊंगा, अगर आप इस जो जो चीज़ें मैं बताऊंगा फ्रेंड्स, मतलब कुछ सिंपल चीज़ों को अगर आप 100 दिन फॉलो कर लेते हैं तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आप जो है सिलेक्शन निश्चित ही लेके रहेंगे। लेकिन इन सब चीज़ों को अगर मैं बता रहा हूँ तो उनको आपको फॉलो भी करना होगा, ठीक है। अगर आप अपने ही तरीका से करते रहें तो आपका जो अभी ये अंतिम, जैसे कुछ लोगों का 2021 का LDCE अंतिम चांस रहेगा तो वो अंतिम ही रह जाएगा और पूरा नहीं हो पाएगा। तो इस वजह से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा कि ज़रूर आप मेरा बात पे गौर करें और उन पे उनको मानने का कोशिश करें। एक टेस्ट में आपका 25 क्वेश्चन है, कितना है, एक टेस्ट में 25 क्वेश्चन है, 30 मिनट का टाइम है। यानी जब ऑनलाइन टेस्ट करेंगे आप, 30 मिनट का समय है, 25 क्वेश्चन है। पढ़ाई करने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आपको डेढ़ घंटा, दो घंटा, ढाई घंटा, तीन घंटे का लगातार समय मिले। जब आपका ड्यूटी का शेड्यूल ऐसा है कि लगातार समय नहीं मिलता है, तो आप क्या करिए, अगर आपको लगता है कि आपके पास 20 मिनट समय है तो पढ़ाई से इतना प्यार कर लीजिए कि उस 20 मिनट में आपका दिल करे कि चलो हम एक ऑनलाइन टेस्ट दे देते हैं मैथ का, ठीक है। जब आप मतलब अपने CISF ASI के लिए इतना मतलब क्या बोलते हैं, जुनून आ जाएगा, क्या जुनून आ जाएगा कि आपके पास कभी 20 मिनट भी मिला तो आपके दिमाग में ये आया चलो एक ऑनलाइन टेस्ट कर लेते हैं, तो आपका सिलेक्शन निश्चित हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, इन टेस्ट को जब आप पहली बार अटेम्प्ट करते हैं तो एक डायरी पे लिखिए कि कितना आपने सही किया, ठीक है। जैसे मान लीजिए ए, मैं दिखा देता हूँ, ये आपका कितना टेस्ट है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच टेस्ट ऐड किए गए हैं। तो आप क्या करिए, जब आप पहला टेस्ट देते हैं तो लिखिए कि कितने समय में आपने किया और कितना क्वेश्चन करेक्ट किया। जब आप दूसरा टेस्ट देते हैं तो लिखिए कितना समय में किया, कितना करेक्ट आया। अब आपको क्या करना है, पाँच तक पहुंचने के बाद ये नहीं सोचना है कि अब तो पांचों टेस्ट कर लिया, अब इनको करने की क्या ज़रूरत, नहीं। जो ऐसा नहीं है कि एक बैट्समैन जो है शतक लगा दिया या दोहरा शतक लगा दिया तो उसके बाद वह नेट पे प्रैक्टिस करना बंद कर देता है, नहीं। जैसे मान लीजिए सचिन आपका भारत का बढ़िया प्लेयर थे, हैं, उन्होंने अगर मान लीजिए दोहरा शतक लगा दिया तो इसका मतलब नहीं है कि उसके बाद उन्होंने प्रैक्टिस करना छोड़ दिया। तो आपको क्या करना होगा, अगले सप्ताह यानी इस सप्ताह में आपने इनको पांच टेस्ट को दिया, समय को नोट किया, अगले सप्ताह में क्या करिए, फिर इन पांच टेस्ट को दीजिए और आप अपना समय कम करने का कोशिश करिए। और कम से कम इन टेस्ट को आपको तीन बार देना है, मिनिमम तीन बार। जब आप इन टेस्ट को तीन बार देंगे तो निश्चित ही आपके प्रदर्शन में सुधार आएगा। पहली बार मान लीजिए आपको 25 मिनट लगा, 30 मिनट लगा, दूसरी बार 22 मिनट लगेगा, 20 मिनट लगेगा, तीसरी बार 17 मिनट, 18 मिनट, 15 मिनट, आप जितना जल्दी कर लेंगे आपके लिए बेहतर होगा और तभी जो है आप एग्जाम प्रेशर झेल पाएंगे। नहीं तो वैसे जो है अगर आप मतलब मैं बता रहा हूँ आपका नुकसान होगा, ठीक है। और एक काम क्या करना है, आपको ओ एम आर प्रिंट करके, ठीक है, ओ एम आर सीट या तो खरीद लीजिए या प्रिंट करके हमेशा जब भी टेस्ट दीजिए, चाहे 10 क्वेश्चन का दीजिए, 25 क्वेश्चन का दीजिए, 20 क्वेश्चन का दीजिए, ओ एम आर साथ में लेके बैठिए ताकि आप जो है ओ एम आर को अच्छे से भरें।
बिना OMR के कोई भी टेस्ट देने जल्दी मत बैठा करिए। तो आपको क्या करना है, जब भी मौका मिलता है, मान लीजिए आपके पास 10 मिनट का टाइम मिला, नहीं 20 मिनट का टाइम मिला, कहीं आप घूमने गए हैं या कुछ करने गए हैं, 10 मिनट टाइम मिला, मोबाइल से आप जीके का टेस्ट दे दीजिए, हिस्ट्री का टेस्ट दे दीजिए। अभी हमारा मेन फोकस जो है आपका इंग्लिश, मतलब चारों सब्जेक्ट पर रहेगा, ठीक है। मेरा टारगेट है कि 100 दिन में मैं इतना अच्छे से आपको, आपके लिए काम कर दूं, ठीक है। अगर मैं आपके लिए 12 घंटा काम करूं, ठीक है, पर डे, तो आप बस 3 घंटा समय निकालिए, यानी मेरे, मेरे, मैं जितना देर काम कर रहा हूं आपके लिए उसका वन बाई फोर या वन बाई थ्री ही आप समय निकालिए। आपके लिए बेहतरीन कंटेंट है, मैं ये बोल रहा हूँ। अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो निश्चित ही 2021, 2022 या जब भी आप ASI LDCE देंगे निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। तो इन टेस्ट को आप ज़रूर दीजिए। अभी तक आप हमारा ऐप से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस ऐप को इंस्टॉल करिए। FUTURE ROJGAR नाम है, सरकारी नौकरी इंडिया ऐप अब काम नहीं करेगा, तो FUTURE ROJGAR ऐप पे जुड़िए और इन टेस्ट को दीजिए। वहाँ पे मैं ये भी देखूँगा कि आपने टेस्ट दिया कि नहीं। अगर आप सिर्फ कोर्स खरीद के टेस्ट देना भूल जाएंगे तो देखिए आप मतलब ऐसा नहीं करिए। मतलब एक जैसे मान लीजिए आप कोई गेम पसंद करते हैं, जैसे मान लीजिए आप क्रिकेट पसंद करते हैं या फुटबॉल पसंद करते हैं, कोई भी गेम, तो उसमें जब आप किसी खिलाड़ी से या अपना देश का जो लोग प्रतिनिधित्व करता है तो आप चाहते हैं कि अपना देश जीते या अपना खिलाड़ी अच्छा प्रदर्शन करे। तो वैसे ही मैं जो है चाहता हूँ कि आप लोग को मैं पढ़ाया हूँ तो आप लोग प्रदर्शन अच्छा करें, ठीक है। मैं इतना मेहनत करूं और आप इन टेस्ट को कोई महत्व ना दें और बाद में जब आपका रिजल्ट ख़राब हो जाता है तो मुझे बहुत दुख होता है, ठीक है। अभी जो लोग मेरे पास फ़ोन करते हैं कि सर मैं पास हो गया, तो उस जो ये मतलब रुपया मिलता है उससे ज़्यादा खुशी मुझे इस बात का मिलता है कि चलो किसी एक का लाइफ में चेंजिंग आएगा। तो इन सब चीज़ों का बहुत अच्छा लगता है। तो आप से ये रिक्वेस्ट रहेगा कि जो मैं टेस्ट दे रहा हूँ इन टेस्ट को 2 बार 3 बार आप ज़रूर करें। आप देख लेना 100 दिन में आपका मैथ हो या इंग्लिश हो या जो भी सब्जेक्ट रहेगा, हर चीज़ में सुधार ज़रूर आएगा। Thank you.